Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। वैसे तो दुनिया के सभी कंपनीज अपने बजट के अनुसार advertisement देते हैं और अपने कंज्यूमर तक वो पहुंचना चाहते हैं, यहाँ तक तो बात सही था, लेकिन अगर कोई कंपनी अपने advertisement में रॉन्ग इन्फॉर्मेशन को देते हैं और अपने कंज्यूमर को मिसलीड करते हैं तो वो गलत हो जाता है। ऐसा ही एक मामला में Supreme Court of India के सामने Patanjali ने बिना शर्त माफी मांगी है। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे और हम जानेंगे कि इस मामले में और क्या इन्फॉर्मेशन है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, इसलिए जो कंपनीज होते हैं वो अपने अपने हिसाब से खूब सारे advertisement रन करते हैं और अपने कस्टमर को ये बताते हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कि उनका प्रोडक्ट बाकी सब कंपनीज के प्रोडक्ट से कहीं ज़्यादा अच्छा है। उसी में Patanjali ने भी बहुत सारे ऐसे एड रन किए हैं जहां पे वो ये बढ़ चढ़ कर बताते हैं कि उनका जो प्रोडक्ट है वो वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट है और उसके बाद बहुत सारी बीमारियों को वो ठीक करने का दावा भी करते हैं। अब इसी में क्या हुआ कि बाबा रामदेव ने भी बहुत बार अलग-अलग प्लेटफॉर्म से अपने प्रोडक्ट को काफी प्रमोट किया और बढ़ चढ़ के उसके बारे में क्लेम किया, जो कि कहीं पे भी एग्जिस्ट नहीं करता था। यानी कि जिस प्रोडक्ट के बारे में या किसी भी प्रोडक्ट के बारे में अगर किसी भी कंपनी का कोई प्रोडक्ट किसी बीमारी को अगर सही करता है और अगर आप उसको प्रमोट करते हैं तो आप सही करते हैं, लेकिन अगर आप जिस प्रोडक्ट को आप प्रमोट कर रहे हैं उस प्रोडक्ट में वो क्षमता ही नहीं है कि वो बीमारी को ठीक कर पाए, तो ये कहीं ना कहीं मिसलीडिंग के कैटेगरी में आता है। उसके बाद बहुत बार ऐसा हुआ कि बाबा रामदेव एलोपैथिक मेडिसिन को काफ़ी क्रिटिसाइज़ किए और इनफैक्ट क्रिटिसाइज़ भी इस तरीके से किए हैं कि जो एक कम पढ़ा लिखा व्यक्ति है वो सच में एलोपैथिक मेडिसिन के लिए अपने दिल में काफ़ी नफरत पाल ले, जिसको देखते हुए Indian Medical Association ने बाबा रामदेव के ऊपर केस किया था। जिसके रिटर्न में क्या होता है कि पिछले साल 21 नवंबर 2023 को Patanjali Ayurved कोर्ट के सामने एक रिटर्न डिक्लेरेशन देते हैं, जहां पे वो ये कहते हैं कि कोई भी ऐसा एड को नहीं चलाया जाएगा जो किसी भी तरीके से ओवर प्रॉमिस या अपने कंज्यूमर को मिसलीड करता है। जब आप कोर्ट में रिटर्न डिक्लेरेशन देते हैं या एफिडेविट देते हैं तो इसका ये मतलब होता है कि आप कोर्ट के सामने ये प्रॉमिस कर रहे हैं कि जो गलती आपने किया आप उसको रिपीट नहीं करना चाहते हैं। क्योंकि 21 नवंबर 2023 को Patanjali Ayurved कोर्ट के सामने एफिडेविट देते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनके तरफ से मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन या मिसलीडिंग advertisement को चलाया जाता है, जिसको देखते हुए Supreme Court काफी खफा होते हैं और 19 मार्च को, यानी कि इसी महीने के 19 मार्च को कंपनी के जो managing director हैं यानी कि Acharya Balkrishna और बाबा रामदेव को फिजिकली कोर्ट में प्रेजेंट रहने की वो बात करते हैं। और जिस मिसलीडिंग advertisement को चलाया गया था वो दिसंबर 4 2023 को चलाया गया था, यानी कि 21 नवंबर को कोर्ट के सामने ये प्रॉमिस किया गया था कि किसी भी तरीके का मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन को नहीं चलाया जाएगा। अब क्योंकि Supreme Court of India काफी सख्त हो जाते हैं Patanjali के ऊपर और उनके managing director और बाबा रामदेव के ऊपर। तो इसीलिए एज अ रिजल्ट क्या होता है कि Acharya Balkrishna को एक रिटर्न डिक्लेरेशन देना होता है, जिसको कि हम नॉर्मली कहते हैं एफिडेविट। उसमें वो ये कहते हैं कि उनको अफसोस है कि मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन को चलाया गया और साथ में वहाँ पे वो ये भी कहते हैं कि जो मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन में जो पार्ट था जो कि अपने कंज्यूमर को मिसलीड कर रहा था वो उसमें गलती से इंक्लूड कर दिया गया। और साथ में वो ये भी कहते हैं कि वो अगली बार से ये मेक श्योर करेंगे, करेंगे कि ऐसा कोई और इन्फॉर्मेशन या मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन को किसी भी एडवर्टीजमेंट में इंक्लूड ना किया जाए। और साथ में वो ये भी कहते हैं कि उनका जो प्रयास है या उनके जो कंपनी का प्रयास है वो ये है कि भारत में लोग एक हेल्दियर लाइफ को जिएं। यानी इन अ वे उनका कहने का ये मतलब था कि वैसे पार्ट जो एडवर्टीजमेंट में मिसलीडिंग था वो गलती से इंक्लूड हो गया और Acharya Balkrishna को उस मिस इन्फॉर्मेशन के बारे में काफ़ी अफसोस है और वो ये कोशिश करेंगे कि फ्यूचर में उस तरीके का कभी भी कोई और इन्फॉर्मेशन या और मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट ना चले। उनका जो सोच है, जो प्रयास है वो ये है कि भारत में सभी कोई एक हेल्दियर लाइफ स्टाइल जिए। हालाँकि भारत में ये पहली बार नहीं हुआ कि Patanjali या ऐसे और भी कंपनीज पहली बार मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन या मिसलीडिंग advertisement को चला रहे हैं। इसके पहले भी बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स जो हैं वो भारत में फेक प्रोमिसेस, फेक होप के ऊपर चलाया गया, जहां पे उनका ये प्रॉमिस था कि अगर किसी भी व्यक्ति का कलर अगर थोड़ा डार्क है तो उसमें कॉन्फिडेंस नहीं है, अगर वो इस स्पेसिफिक प्रोडक्ट को अगर वो लगाता है कुछ दिनों तक, कुछ महीनों तक, तो उसका जो कलर है वो फेयर हो जाएगा और जिनका फेयर स्किन होता है वो काफ़ी कॉन्फिडेंट होते हैं। इन अ वे लोगों को इनसिक्योर करके बहुत बार ऐसे हुए कि प्रोडक्ट्स को बेचे गए हैं। और ऐसा नहीं है कि ये आज नहीं चल रहा, बहुत सारे ऐसे फूड ब्रांड्स हैं जो अपने फूड में जो उनका शुगर कंटेंट होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, लेकिन जो सिस्टम का लूप होल होता है उस लूप होल का इस्तेमाल बहुत बखूबी तरीके से किया जाता है। लेकिन जो Supreme Court of India के द्वारा किया गया है Patanjali के केस में, अब एग्जैक्टली ये तो कह पाना मुश्किल है कि और सब ब्रांड्स पे इनका क्या असर पड़ेगा, लेकिन स्लोली एंड ग्रेजुअली जो एक अवेयरनेस है वो लोगों में आ रहा है। अगर मैं आपको जुलाई 2022 का the Indian express का आर्टिकल दिखाऊं तो यहाँ पे ऐसे 15 कंपनीज थे जो मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन को दे रहे थे और उन लोगों को अपने ऐड को वापस लेना पड़ा। और जो कंपनीज मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन दे रहे थे उसमें से कुछ बड़े-बड़े नाम हैं, सियाराम सिल्क हो गया, लाइफ बॉय हो गया, केंट आरो हो गया। तो कहने का मतलब है कि जब ये सब कंपनीज advertisement को शूट करते हैं, बनाते हैं, तो इनके पास बहुत बड़ा टीम होता है। तो ये मान पाना कि इनको नहीं पता है कि ये क्या इन्फॉर्मेशन को इंक्लूड कर रहे हैं, थोड़ा सा मुश्किल है। कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि भारत में जो मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन है या जो न्यूज़ है, advertisement है, इसको रोकने का जो प्रोसेस है वो उतना सख्त नहीं है। हमें और भी स्ट्रॉन्ग तरीके से नियम कानून बनाने पड़ेंगे जो कि काफ़ी सख्त हो। यूरोपियन कंट्रीज में एडवर्टीजमेंट देने का मतलब क्या होता है कि आप कंप्लीट रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं जो भी आप अपने प्रोडक्ट के बारे में कह रहे हैं। वो चीज़ भारत में अभी नहीं देखा गया है। इसके अपने मल्टीपल रीज़न भी हो सकते हैं। शायद सरकार को ये कहीं ना कहीं डर होगा कि अगर वो ज़्यादा सख्त नियम कानून को ले आएंगे तो जो कंपनीज है वो भारत में इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। और कितनी बार रीज़न पॉलिटिकल भी होता है जहां पे सरकार सिर्फ अपने गवर्नमेंट के फॉर्मेशन में ही लगे रहते हैं। सो इन अ वे अगर कहा जाए तो Supreme Court का ये डिसीजन काफ़ी अच्छा है, इससे एटलीस्ट अवेयरनेस बढ़ेगा और जब किसी भी बड़े कंपनी के ऊपर कार्रवाई होता है तो वो न्यूज़ फैलता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.